हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त डॉक्टर सुनील कुमार और आप देख रहे हैं Dr Kumar Education clinic. आज हम बात करेंगे sinusitis के बारे में, जुकाम के बारे में, नज़ला के बारे में, जो लोगों को सीजनल एलर्जी होती है, बहुत ज़्यादा स्नीजिंग होती है, नेज़ल congestion होता है, कई बारी कई बारी नोज़ ब्लॉक हो जाता है और कई बारी हम देखते हैं कि पोस्ट नेज़ल ड्रिप भी होता है। पोस्ट नेज़ल ड्रिप से मतलब है कि आपको आ, कई बारी नोज़ में सेंसेशन शुरू होता है, आ, उसके बाद हल्की सी आपको खांसी होती है और फिर उसके बाद आपको थ्रॉट में, गले में कई बारी खट्टापन या mucus आप स्टिकी फील करते हैं और वो उसके साथ साथ फिर थोड़ा सा स्प्रेड करता है कि आपके कान कानों में भी जा चला जाता है, मतलब क्योंकि एक ही कैविटी है, ई एन टी वाला जो पार्ट है, तो आपको कई बारी कानों में आपको इचिंग होती है, पेन होता है, हैवीनेस रहता है और आपकी जो मैक्सिलरी कैविटी है, यानी ये रीजन और आपका जो सेप्टम वाला नोज़ वाला रीजन है, ये जो कैविटी है पूरा, आपको congestion लगता है, आपको हैवीनेस लगता है, मॉर्निंग में आपको स्टिफनेस होती है, कई बारी आपको फीवर भी हो जाता है और मॉर्निंग में देखेंगे कि बॉडी काफ़ी आपको लिथार्जी आप महसूस करते हैं, लैक ऑफ एनर्जी महसूस करते हैं, एक्टिव नहीं हो पाती है बॉडी, आपका अच्छे से फोकस नहीं हो पाता है और कई बारी इचिंग भी होती है आपको विद कफिंग। तो ये सब सिम्टम्स हैं आपके sinusitis के। लेकिन सबसे बड़ी बात क्या है कि sinusitis वाले पेशेंट क्यों ठीक नहीं होते हैं, आखिर क्या कॉम्प्लिकेशंस है, क्या प्रॉब्लम्स होती हैं और क्या ऐसा मेडिकल साइंस मिस करती है कि वो पेशेंट लगातार परेशानी में रहते हैं, सिम्टम्स कम या ज़्यादा उनको आते ही रहते हैं। एक सीज़न के बाद देखेंगे जब थोड़ा सा टेम्परेचर चेंज होता है, सर्द गर्म होता है तो उनको प्रॉब्लम हो जाती है। अब क्या ऐसा रीज़न है उसको हम समझने की कोशिश करेंगे। Sinusitis के पीछे एक allergic sinusitis हो सकता है, मतलब एलर्जिक से मतलब है कि वेदर का चेंज होना, उसमें आपका डस्ट का एनवायरनमेंट में बढ़ना, पॉल्यूशन का एनवायरनमेंट में बढ़ना, फ्लोराइड्स का बढ़ना, कार्बन का बढ़ना, प्लस ह्यूमिडिटी का ह्यूमिड होना, टेम्परेचर का सडन चेंज होना, ये सब रीज़न हो सकते हैं। फिर फूड के लेवल पे जो फूड इंटॉलरेंस का केस है या फूड जो आपको एलर्जी करते हैं, यानी फूड जो प्रॉपरली डाइजेस्ट नहीं होते हैं, और या फूड से इंटॉलरेंस मतलब फूड आपको स्टिफनेस पैदा करता है, बफरिंग पैदा करता है और पेट के अंदर एक हार्डनेस आप देखते हैं और फूड नहीं डाइजेस्ट होता है प्रॉपरली, तो फूड इंटॉलरेंस का भी मसला है इसके साथ। फिर फूड एलर्जी है, यानी कुछ फूड होते हैं जो इमीडिएटली ट्रिगर करते हैं आपको, वो आपके गट के लिए फ्रेंडली नहीं होते, जिससे कि आपको एलर्जी होती है, जुकाम खांसी आप देखते हैं। तो ये सब है एलर्जिक पार्ट। और कई बार देखा ये जाता है कि हम साइनस को एक इन्फेक्शन मान के ट्रीट करते हैं, हम टेम्परेरी फाइव टू सेवन डेज़ या थ्री डेज़ एंटीबायोटिक का एक कोर्स देते हैं, एक एंटी एलर्जिक देते हैं, प्लस कुछ नेजल स्प्रे या नेजल ड्रॉप दे देते हैं और हम ये मानते हैं कि भाई five days seven days is okay क्योंकि कोई इन्फेक्शन हो गया है एंड दैट्स इट. उससे टेम्परेरी आपको फ़ायदा भी होता है और इन्फेक्शन काफ़ी हद तक कंट्रोल भी हो जाता है। लेकिन यदि आपको आ, लगातार वो प्रॉब्लम कम या ज़्यादा बनी रहती है तो फिर उसका रीज़न ये होता है कि आपकी नोज़ के लेवल पे इन्फेक्शन पूरी तरह से ठीक नहीं हुआ होता है और नोज़ के अंदर जो mucus है, जो रेशा है, जो बलगम है, वो कम या ज़्यादा बनता रहता है और नोज़ के लेवल पे जो आ, आपकी नेज़ल कैविटी है वो सेंसिटिव हो जाती है, जिसमें कि हम कई बार देखते हैं कि डॉक्टर कहते हैं कि मांस बढ़ गया है या आपकी बोन्स बढ़ गई है। Due to the regular infection और एलर्जिक सेंसिटिवनेस आप देखा जाता है कि mucus कम या ज़्यादा बनता ही रहता है और उससे इन्फेक्शन पूरी तरह से ठीक नहीं हो पाता है और फिर लॉन्ग टर्म में एंटीबायोटिक कोई बहुत ज़्यादा रोल प्ले नहीं करते और साइनस की जो प्रॉब्लम है, sinusitis की जो प्रॉब्लम है, allergic sinusitis स्पेशली, क्योंकि इंडिया में मोस्ट ऑफ द कॉमन है allergic sinusitis और ज़्यादातर लोगों को allergic sinusitis ही होता है। इन्फेक्शन बहुत कम है बट इन्फेक्शन के भी कुछ केसेस होते हैं, लेकिन allergic sinusitis सबसे ज़्यादा है क्योंकि हम जिस एनवायरनमेंट में रहते हैं, जो फूड हम लेते हैं, ये सब बहुत ज़्यादा फ्रीक्वेंटली ट्रिगर करता है हमें और वो ट्रिगर कई बारी allergic sinusitis का कारण बनता है। तो देखा ये जाता है कि आपके नोज़ के लेवल पे कंटिन्यूसली वो सेंसिटिवनेस बनी रहती है। तो ये एक कॉमनली एक कॉम्प्लिकेशन है sinusitis के साथ जुड़ी हुई। तो इसको अब कैसे मैनेज करना है वो बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। यदि आपको allergic sinusitis होता है तो आप कोई भी नेज़ल स्प्रे करने के बाद आधा घंटे के बाद आप steam इनहेलेशन करें। There is a two difference thing, एक steam वेपोराइजेशन और एक एक steam इनहेलेशन। आपको steam इनहेलेशन करना है, मतलब आपको ग्रेजुअली स्लोली भाप लेना है, नेज नेजल इनहेल करना है, नोज से इनहेल करना है। सो उससे क्या होता है कि आपका जो पूरा नेज़ल कैविटी है उसके अंदर जो भी सेंसिटिवनेस है एक क्लीनिंग हो जाती है और धीरे धीरे आप देखेंगे कि वो सेंसिटिवनेस कम हो जाती है। आप जितना नोज़ को ड्राई रखेंगे, जितना नेज़ल पैसेज को आप क्लीन रखेंगे, उतना ही आप allergic sinusitis से बच पाएंगे। प्लस फूड के लेवल पे आप उस फूड को इमीडिएटली रिस्ट्रिक्ट करें जो आपको ट्रिगर करता है। दूसरा, बहुत ज़्यादा डस्ट वाले, बहुत ज़्यादा धुआं वाले और सर्द, जो आपका गर्म सर्द का इशू है यानी टेम्परेचर का इमीडिएटली जो चेंज होना है उस प्रोसेस से थोड़ा सा आप अपने को बचाएं। जो भी फ्यूम्स हैं, जो गंध वाली, स्मेल वाली चीज़ें हैं या कुछ ऐसे प्रोडक्ट हैं जो आप यूज़ करते हैं, वो इमीडिएटली आप बंद कर दें। इवन द डीओ भी आप यूज़ ना करें। जितना ज़्यादा आप उन चीज़ों के साथ कनेक्ट रहेंगे उतना ज़्यादा आपकी नोज़ सेंसिटिव होगी, उतना ज़्यादा आपको एलर्जिक रिएक्शंस आएंगे बॉडी के अंदर और नोज़ यानी कम्प्लीटली सेंसिटाइज हो जाएगी। तो ये एक मैनेजमेंट हो सकता है। उसके बाद यदि आपको फिर भी कोई सिम्टम्स बना रहता है तो ईएनटी फिजिशियन या आप एक जनरल फिजिशियन से आप अपने सिम्टम्स को डिस्कस करें। कुछ टाइम तक एंटी एलर्जिक आप ले सकते हैं along with the nasal spray. Antibiotic का कोई बहुत बड़ा रोल नहीं है sinusitis को, एलर्जिक sinusitis को ट्रीट करने में। यदि उसके बावजूद भी प्रॉब्लम बनी रहती है तो in some cases nasal cavity को ड्रेन करना होता है, क्लीन करना होता है बाय द सर्जरी, या फिर इन नेचुरोपैथी और Ayurveda there is a one good method of the cleaning जिसको हम सूत्र नेति, रबड़ नेति या जल नेति कहते हैं, तो और uh, वो आप कर सकते हैं। तो वो भी क्लीनिंग में काफ़ी हद तक मदद करती है और sinusitis काफ़ी हद तक ठीक भी हो जाता है। Thank you very much and take care yourself.